नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा। दर्शकों, जिस तरह से कल भी हमने बताया था, अपनी जनता के समक्ष हम यानी कि अपने व्यूवर्स के समक्ष नहीं आ पाए पूरा दिन से, फिर से माजरत चाहते हैं क्योंकि हेल्थ is wealth. अगर हेल्थ ठीक है तो आप अपना काम भी अच्छे तरीके से निभा पाएंगे। और जिस तरह से आप जानते हैं मौसम चेंज हो रहा है, यानी गर्मी अब सर्दी की तरफ जा रहे हैं और उससे चलते जो वायरल है वो वायरल होना लाजमी भी है, क्योंकि हर बार ऐसा होता है जब भी मौसम चेंज हुआ, चाहे सर्दी से गर्मी या गर्मी से सर्दी की तरफ जब हम आते हैं तो मोस्टली प्रॉब्लम हो जाती है। तो ध्यान रखिए अपना, कोशिश कीजिए कि ठंडे पानी से, ठंडी चीज़ों से बचिए, खान पान में अपना ध्यान रखिए। सबसे बड़ी बात कि डेंगू आ रहा है, डेंगू के चलते हमें भी कुछ सावधानियां बरतनी है। और साथ ही साथ कहेंगे कि कोविड के जिस तरह से कश्मीर के भी आ, कुछ यानी कि डिस्ट्रिक्ट्स में 10 दिनों के लिए जो कि नाइट कर्फ्यू का आह्वान किया गया है, तो कोशिश कीजिए आप भी अभी भी घर से जब निकलते हैं सुरक्षित निकलिए। फिलहाल अभी का जो अपडेट अपनी जनता के समक्ष हम लेकर आए, अपने व्यूअर्स के समक्ष ले आए, वो ये अपडेट था जिस तरह से 5 नवंबर को कोठेचक, अरनिया के कोठेचक इलाके में जो कि गोली कांड हुआ, जिसके चलते 3 लोगों की मृत्यु हो गई थी। यानी कि गोली से दो, दो तो all of sudden on spot ही उनकी मृत्यु हो गई थी और एक जिसे हॉस्पिटल गंभीर हालात में पहुंचाया था उसकी भी मृत्यु होगी। और बताना चाहेंगे जो मृतक जो थे वो बताना चाहेंगे आरिफ, साबिर और बाबर, और एक परवीन था जो जो व्यक्ति घायल था, फिलहाल वो जेर इलाज उस समय हॉस्पिटल में है, पर 3 लोगों की मृत्यु हो गई थी। आप बताना चाहेंगे कि एसएसपी जम्मू चंदन कोहली द्वारा एक सिट का आयोजन किया गया, सिट के जो कि गठन किया गया, एक सिट का गठन किया, जिसके चलते तीनों आरोपियों को, जो, जो लोग उस हत्याकांड में, उस गोलीकांड में मुलविस थे, जिन्होंने पूरी साजिश रची थी, फिलहाल उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। जम्मू पुलिस के हाथ लगी एक बड़ी कामयाबी। और बताना चाहेंगे SP Hqrs Ramnesh Gupta और साथ ही साथ SDPO RS Pura Shabir Khan और उनकी टीम को बहुत बहुत बधाई, जिन्होंने जो कि सिट का जब गठन हुआ और जल्द ही इन आरोपियों को यानी कि शिकंजे में ले लिया। और बताना चाहेंगे ये पंजाब के बॉर्डर रावी नदी के पास ये आरोपी इनको पकड़ा गया है और जो ये कहेंगे कि भागने की कोशिश की गई और सब पूरी बात अपनी जनता के समक्ष रखेंगे कि पुलिस का एक अहम रोल रहा है, क्योंकि एसएसपी जम्मू चंदन कोहली एक बड़े ही डेडिकेटेड ऑफिसर है, बड़े ही काबिल काबिल ऑफिसर हैं, जिन्होंने एक सिट का गठन किया और हेडक्वार्टर रमनीश गुप्ता और हेड SDPO RS Pura और उनकी टीम ने जल्दी से जल्दी इस पर काम किया और, और कहीं ना कहीं उन्होंने कामयाबी पाई कि इन आरोपियों को आरोपियों को पकड़ने के लिए, क्योंकि 5 नवंबर की बात करें तो अरनिया सेक्टर में काफ़ी हड़बड़ी मच चुकी है और कहीं ना कहीं लोगों में एक डर का माहौल, लोग परेशान थे कि आखिर गोलीकांड आए दिन जम्मू में इस तरह की वारदातें देखने को मिल रही है, कहीं ना कहीं चिंता का विषय है। और बताना चाहेंगे कि सादिक जो आरोपी पकड़े गए हैं, जो 3 आरोपियों को पकड़ा गया वो भी बताएं, बताना चाहेंगे आपको कि सादिक चौधरी जो अरनिया का रहने वाले हैं, भूपिंदर सिंह आरएसपुरा के रहने वाले, गुलाब दीन सरोर के रहने वाले, इन तीनों ने मिलकर जो कि एक साजिश रखी, साजिश के तहत जो कि इन्होंने जो मौका वारदात पर जो वेपन जो वहां पर बरामद किए गए, बताना चाहेंगे 12 बोर की जो गन थी वो मिली थी। साथ ही साथ कहेंगे के शार्प एज वेपन्स मिले थे। और जिस तरह से बताएंगे कि ये जो जानकारी थी सादिक की वाइफ को जब पूछताछ के लिए गया, ये सारा खुलासा सादिक की वाइफ ने, क्योंकि सादिक की वाइफ भी कहीं ना कहीं इनके साथ मुलव्विस थी। जिस तरह से वेपन को छुपाने में सादिक की वाइफ ने ही वेपन्स को छुपाया था, जब ये कांड कर कर आए थे तो ये वेपन को छुपाने में सादिक की वाइफ ने मदद की थी। तो फिलहाल जब उनको हिरासत में लिया गया तो उन्होंने ये सारी चीज़ें बताई और कहाँ पर जो वेपन ने छुपाए गए वो भी सारी चीज़ें सामने लाई। और साथ ही बताना चाहेंगे जिस तरह से चार गाड़ियों की भी, चार गाड़ियों मुलव्विस थी, यानी इस पूरे गोली कांड में चार गाड़ियों का इस्तेमाल किया गया था, वो भी बताएंगे अपने व्यूवर्स के समझ कौन कौन सी चार गाड़ियां थी। वो चार गाड़ियां थी Toyota Harrier, Mahindra Thar, Mahindra Scorpio, Chevrolet Beat, ये चार गाड़ियां, फिलहाल ये चार गाड़ियां भी पुलिस ने सीज कर ली गई हैं। और एक मुशक्कत के बाद, क्योंकि ये आरोपी जिस तरह से इन्होंने ये गोली कांड किया था, गोली कांड के बाद जिस तरह से ताबड़तोड़ गोलियां चलाई थी, हथियार, तेजदार हथियार भी मिले थे उस समय, जो क्राइम सीन पर था, जिस तरह से जो वेपन का इस्तेमाल किया गया था, 12 बोर की गन थी और साथ ही साथ कहेंगे के तेजधार हथियार थे। और ये कहेंगे कि इसी के चलते एसएसपी चंदन कोहली जी ने एक सिट का गठन किया गया, सिट की गठन किया गया, उसमें Ramnesh Gupta SP headquarter, SDPO RS Pura जो कि शबीर खान जी और उनकी पूरी टीम ने इन आरोपियों आरोपियों को जल्द ही पकड़ लिया। और जिस तरह से बताया कि पंजाब के बॉर्डर रावी नदी के पास से इन आरोपियों को पकड़ा है और पकड़ने के बाद जो उनकी वाइफ, जो वाइफ थी सादिक की, जो एक आरोपी जिसका नाम सादिक है, उसकी वाइफ के ये खुलासा किया कि क्योंकि इसकी वाइफ ने उन हथियारों को छुपाया था और जो जिस हथियारों से ये कांड अंजाम दिया गया था, उसके बाद उसकी वाइफ ने खुलासा किया और हथियारों तक जो पुलिस पहुंची और साथ ही साथ इन तीनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया। फिलहाल कहना चाहेंगे कि ये तीनों आरोपी जो है, जिस बताया, फिर से अपनी जनता को बताना चाहेंगे, सादिक जो कि चौधरी Arnia का रहने वाला, भूपिंदर सिंह आरएसपुरा का रहने वाला और गुलाबदीन ये असर और का रहने, यानी इन तीनों आरोपियों ने जो कि साजिश रची थी उन और उनको जो कि तीन जिनकी हत्या की है, आमिर, साबिर और बताना चाहेंगे अपने जनता को कि लगातार जिस तरह से हम दे रहे थे बाबर, ये तीनों लोग, क्योंकि दो की तो मौके पर ही मृत्यु हो गई थी आरिफ और साबिर की, और जो बाबर था उसको हॉस्पिटल यानी कि काफ़ी क्रिटिकल कंडीशन में हॉस्पिटल पहुंचाया गया। और एक और परवीन नाम का व्यक्ति जो जो, जो इस गोलीकांड में घायल हुआ था, फिलहाल वो ज़ेरे इलाज है, पर तीनों की मृत्यु होगी। दो की तो ऑन स्पॉट ही वहाँ पर स्पॉट पर ही मृत्यु हो गई थी, पर तीसरा जो बाबर था जिसे काफ़ी गंभीर तरह से घायल गंभीर घायल हुए थे और जिनको हॉस्पिटल पहुंचाया गया, उसके बाद हॉस्पिटल में उसकी भी मृत्यु हो गई। यानी तीन लोगों की हत्या का जिस तरह से इन्होंने इंजाम दिया, उसी के चलते एसएसपी जम्मू चंदन कोहली जी ने एक टीम का गठन किया, सिट का गठन किया, जिसके चलते रमनीश गुप्ता और SDPO RS पुरा की मेहनत से इन तीनों आरोपियों को यानी कि इनको शिकंजे में लिया गया और जम्मू पुलिस के हाथ लगी एक बड़ी कामयाबी, यानी कहीं ना कहीं जनता का विश्वास पुलिस पर, जम्मू कश्मीर पुलिस पर, और कहीं ना कहीं वो विश्वास कायम रहता जब इस तरह की कामयाबी पुलिस के हाथ लगती है और कहीं ना कहीं जनता का भी विश्वास रहता कि पुलिस है ऐसे आरोपियों को शिकंजा कसने में या ऐसी आरोपियों को पकड़ने में हमारी पुलिस पूरी तरह से सक्षम है। फिलहाल ये अभी का अपडेट जो अपनी जनता के समक्ष, अपने व्यूअर के समक्ष लाया, क्योंकि जब भी हमने ये पहले भी जो अपडेट दिया था तो ये कहा था कि जब भी हमें कोई नया अपडेट पुलिस के माध्यम से या हमारे तक कोई जानकारी पहुंचेगी तथ्यों के साथ अपनी जनता के समक्ष जरूर हम लाएंगे, क्योंकि ये गोली कांड की वजह से काफ़ी डर का माहौल था, दहशत का माहौल था अरनिया के आरएसपुरा पूरे सेक्टर में, और जिसके चलते तीन लोगों को जानें भी गंवानी पड़ी। और जिस तरह से हमने पहले भी बताया था, विवाद या पैसे का कोई जिस तरह से पेपर्स में, यानी कि पेपरों में भी आया था, न्यूज़पेपर्स में भी ये चीज़ें आई थी कि कहीं पैसे का लेन देन था। अब क्या लेन देन था, जिस तरह से हमने पहले भी बताया था, ये हम नहीं जानते, पर ये मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन रहेगा कि आखिर किस तरह से क्यों हत्या की गई, ये तो पुलिस के माध्यम से सारी बातें पता चलेंगी। पर फिलहाल हम जो अपनी व्यूअर्स के समक्ष ये जानकारी रख रहे हैं कि तीन आरोपियों को जम्मू पुलिस ने पकड़ लिया, यानी कि एक सिट का गठन किया गया, जिसके गट सिट में जो कि रमनीश गुप्ता SP हेडक्वार्टर और SDPO RS पुरा और उनकी टीम ने शिकंजा कसा इन तीनों आरोपियों को, यानी कि शिकंजे में कसने इनको हिरासत में लेने के लिए। और ये तीनों आरोपी हमने बताया पठानकोट के बॉर्डर रावी नदी के पास जो कि इनको पकड़ा गया और साथ ही साथ वो हथियार भी बरामद किए गए जो हमने कुछ यानी कि कल अपने जो Dainik Shiv Times के ऑफिशियल पेज पर भी उनकी फोटोग्राफ्स और साथ साथ न्यूज़ भी डाली थी कि किस तरह से कितने कौन कौन से हथियार जो पकड़े गए हैं, यानी कि तेज़दार हथियार पकड़ी गई, 12 बोर की गन भी पकड़ी गई है और जिससे उन्होंने ये, और साथ ही साथ चार गाड़ियां, जिसे हमने फिर से बताना चाहेंगे, टाटा हैरियर, महिंद्रा थार, महिंद्रा स्कॉर्पियो और शेवरलेट जो कि बीट, ये चार गाड़ियां जो इस कांड में काम लाई, उपयोग की गई थी इस सारे कांड को अंजाम देने के लिए, फिलहाल वो पुलिस की हिरासत में है। अब देखना ही है कि आखिर क्या निकल कर आता है और क्या रंजिश थी, किस तरह से इतना बड़ा कांड किया, यानी कि इतनी बड़ा गोली कांड हुआ और इतनी यानी कि इतने तेज़दार हथियारों के साथ और चार गाड़ी को उपयोग हुआ, पूरी प्लानिंग के साथ उन तीनों को मौत के घाट उतारा गया। आखिर क्या से ये तो पुलिस बताएगी और साथ ही साथ मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन रहेगा कि पुलिस आखिर किस तरह से इन्वेस्टिगेशन होती है और क्या ये लोग कहते हैं कि आखिर क्या रंजिश थी जो इस तरह से उन्होंने उन पर ताबड़तोड़ गोलियां चलाई, उनकी जान ले ली। फिलहाल अभी के लिए अपडेट है। अपनी जनता से फिर से कहेंगे जाते जाते, डेंगू का जो है इस समय केसेस बढ़ रहे हैं। अगर आपको इस मौसम में, जिस तरह से पहले हम नॉर्मल लेते थे कि मौसम चेंज हो रहा है, वायरल हो रहा है, पर फिलहाल ये ज़रूर कहेंगे, जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन से भी कहेंगे कि हर वार्ड में जाकर आप लोग भी अगर आपको कोई दिक्कत आती है अपने काउंसलर से ये ज़रूर कहिए, अपने काउंसलर से ये ज़रूर कहिए कि फ़िलहाल जो यहाँ पर स्प्रे है मॉस्किटो को मारने के लिए फॉगिंग का करवाइए, क्योंकि इस समय बहुत ही ज़रूरी है। हर वार्ड में ये होना, फॉगिंग होना बहुत ही ज़रूरी है, ये स्प्रे होना बहुत ही ज़रूरी है ताकि मच्छर ना हो और मच्छर से जो डेंगू की बीमारी फैल रही, दिन ब दिन फैल रही, वो कम हो। और साथ ही साथ मास्क का प्रयोग करना मत भूलिए, क्योंकि जिस तरह से कल भी दो दिन पहले भी अपडेट दिया कि कश्मीर के कुछ इलाकों में नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया। फिलहाल अपनी जनता से यही कहेंगे कि जम्मू में ऐसे हालात ना बने, या कश्मीर के लोगों से भी कहेंगे फिलहाल मास्क ज़रूर पहनिए। ये मत सोचिए कि कोविड से हम फ्री हो चुके हैं, अब हमारे, हम उस दायरे में नहीं आते, हम उस खतरे में, फिलहाल अभी भी हम खतरे में। ज़रूरी है हमें अपनी सुरक्षा खुद करना, मास्क पहनकर निकलिए, क्योंकि लोगों को हम देखते हैं बाहर निकल कर के लोगों ने मास्क नहीं पहने होते। मास्क ज़रूर पहनिए, खास करके जब भीड़ भाड़ वाले इलाके में होते हैं या जाते हैं, मंडी में जाते हैं या शॉपिंग मॉल्स में जाते हैं, उनको भी ध्यान रखना चाहिए। हम एडमिनिस्ट्रेशन से भी यही कहेंगे थोड़ा ध्यान रखिए, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन का एक बहुत बड़ा रोल रहता है और जनता का भी रोल रहता है कि खा, खास करके भीड़ भाड़ वाली बाज़ारों में या मॉल्स में वो ज़रूर चेक किया जाए कि वहाँ पर पूरे प्रोटोकॉल को फॉलो किया जा रहा है या कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को अभी भी फॉलो किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारे व्यूवर्स की, हमारी जनता की सुरक्षा का सवाल है, उनकी ज़िंदगी का सवाल है। तो हमें खुद भी इस चीज़ों का ध्यान रखना, जब हम घरों से बाहर निकलते मास्क के बिना मत निकलिए। और फिलहाल कोशिश कीजिए जो ढके हुए बाजू कपड़े जब आप बाहर निकलते हैं या ऐसी जगहों पर मत बैठिए। और घरों में खास करके ध्यान रखिए, घरों के कोनों में कहीं भी अगर पानी, आपको पुराना पानी मिलता है उस पानी को गिरा दीजिए ताकि मच्छर ना और मच्छर आप तक ना पहुँचे। साफ सफाई का ज़रूर इन दिनों में ध्यान रखिए, क्योंकि डेंगू जो है लगातार केसेस बढ़ रहे हैं, तो हमें इससे खुद भी बचना और दूसरों को भी बचाना है। फिलहाल दर्शकों, अभी तक के लिए हमने आपको ये बताया अपडेट कि बड़ा अपडेट था कि जो अरनिया के जो चक कोठे चक इलाके में जो गोली कांड हुआ था, जिसमें तीन लोगों की मृत्यु हो चुकी थी, फिलहाल वो आरोपी, तीन आरोपी पुलिस की हिरासत में और जम्मू कश्मीर, जम्मू पुलिस को हाथ लगी एक बड़ी कामयाबी। और साथ ही साथ उन हथियारों का और उन गाड़ियों का, जिन गाड़ियों का इस गोली कांड में उपयोग किया गया था, वो गाड़ियां भी फिलहाल पुलिस की हिरासत में, और वो वेपन और वो बारह बोर की गन वो भी फिलहाल पुलिस की हिरासत में। एक बड़ी कामयाबी। और आ, ये कहेंगे कि अपनी जम्मू कश्मीर पुलिस और ख़ास करके जम्मू पुलिस को कहेंगे दा देते हैं और शुभकामनाएं देते हैं कि हमारे जो एसएसपी चंदन कोहली जी बड़ा ही अच्छा और कार्य कर रहे हैं और कहीं ना कहीं पूरी टीम ने जिस तरह से इन आरोपियों को जल्द से जल्द पकड़ा है, इन पर शिकंजा इनको दबोचा है, इसी तरह से हमारी जम्मू कश्मीर पुलिस आगे भी काम करती है। कोई कर तो रहे, कोई दो राहें नहीं है, क्योंकि हमारी जम्मू कश्मीर पुलिस के चर्चे तो बाहर देशों विदेशों में भी है। और कहने माननीय प्रधानमंत्री जी भी हमारी जम्मू कश्मीर पुलिस की तारीफें करते हैं, हमारी पैरामिलिट्री फोर्सेज की, हमारी डिफेंस की, हमारी I T B P I C S F की, हमारे बी एस एफ के, सी आर पी एफ के, हमारी सारी ये जो जवान है हमारे लिए बहुत ही मूल्यवान। हम यही प्रार्थना करते हैं कि दुश्मन पर ये ज़रूर हावी हो, पर दुश्मन इन पर हावी ना हो। तो अपने कमेंट ज़रूर कमेंट बॉक्स में दीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए और जुड़े रहिए ऐसे ही हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।